प्रिय छात्रों, आज की संस्कृत कक्षा में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आज हम ग्यारहवीं कक्षा भास्वती पाठ्यपुस्तक के नवमः पाठ वस्त्र विक्रय का अध्ययन करेंगे। प्रिय छात्रों, वस्त्र कपड़ा, विक्रय बेचना, वस्त्र व्यापार की बात इसमें कही गई है। हम सर्वप्रथम ये जान लेते हैं कि वस्त्र विक्रय पाठ किस पुस्तक से ग्रहण किया गया है। यह महामहोपाध्याय पंडित मथुरा प्रसाद दीक्षित जी ने भारत विजय नामक नाटक की रचना की, उसके प्रथम अंक से यह लिया गया। हमें यह जान लेना भी जरूरी है कि इसकी कथा किस प्रकार से है। आइए हम आपको बताते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व की यह कहानी है, जब बंगाल के अंदर बहुत से जुलाहे और बहुत सुंदर सुंदर रेशमी कपड़े बनाते थे। उनका व्यापार बहुत ऊंचाई पर था। उस काल में भारत में बंगाल के राजा थे जिनका नाम था शाहजहाँ। उनके पास समस्त प्रकार के लेन देन का व्यवस्थाएं थी, परंतु एक समय अंग्रेज़ों के राजा ने उनसे एक प्रमाण पत्र प्राप्त किया जिसके माध्यम से वे भारत में कपड़ा खरीद सकते थे। उन्होंने जुलाहों से प्रमाण पत्र दिखाकर वस्त्र खरीदने का कार्य किया, लेकिन अंग्रेज शासकों ने भारतीय जुलाहों को वस्त्रों का उचित मूल्य नहीं दिया और उन्हें परेशान किया। एकमात्र अंग्रेज़ों की इच्छा थी किसी न किसी प्रकार हम भारत के वस्त्र व्यापार को समाप्त करें ताकि हमारे द्वारा बनाए गए वस्त्र बिक सकें। इसका मूल सारांश यही है, जो यातनाएं जुलाहों ने सही, जिस प्रकार का व्यवहार अंग्रेज सरकार ने किया, वह सब पंडित मथुरादास दीक्षित जी द्वारा वस्त्र विक्रय नाटक के माध्यम से प्रस्तुत किया गया है। आइए हम अपने पाठ की ओर बढ़ते हैं। पहले हम इसका आदर्श वाचन करेंगे और तत्पश्चात हम शाब्दिक अर्थ जानेंगे। शाब्दिक अर्थ जानने के साथ-साथ हम फिर वाक्यांश का अर्थ भी समझेंगे। आइए हम अपने पाठ पर ध्यान देंगे सभी। ततः प्रविशन्ति पटम विक्रेतुं क्रेतुं च कश्चित् तंतुवायः श्रेष्ठिनौ च। यह जो कोष्ठक में लगाई गई चीज है यह एक चित्र को दर्शाती है, क्योंकि यह नाटक है। नाटक के अंदर प्रथम दृश्य क्या है? जैसे ही हमारा पर्दा उठता है तो पर्दा उठने के बाद, ततः माने पर्दा उठने के बाद प्रविशंति प्रवेश करते हैं। पटम कपड़े को विक्रेतुम बेचने के लिए, यहाँ भी तुमन है, क्रेतुम च और खरीदने के लिए दोनों स्थानों पर तुमन प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। आगे देखेंगे, कह जमाचित कश्चित कोई तंतुवाय है जुलाहा और श्रेष्ठिनौ द्विवचन है दो सेठ। क्या पूरा अर्थ हुआ? उसके बाद मंच पर कपड़े को बेचने के लिए और खरीदने के लिए एक जुलाहे का और दो कपड़ों के व्यापारियों का या सेठों का प्रवेश होता है। जैसे ही सामने जुलाहा खड़ा है और उनमें से एक सेठ किस प्रकार से जुलाहे से बातचीत कर रहा है, देखिए नाटक का दृश्य। श्रेष्ठी, श्रेष्ठिन शब्द का प्रथमा विभक्ति का एक वचन जानेंगे आप। तंतुवाय संबोधन है। सेठ ने कहा, हे जुलाहे। आप समझ पाए, नया शब्द है, जुलाहे के लिए संस्कृत में आया है तंतुवाय, याद रखेंगे जुलाहा। किम जमा अस्य, क्या है इसका पटस्य कपड़े का मूल्यम मोल। क्या कहा सेठ ने? सेठ ने संबोधन किया, हे जुलाहे, इस कपड़े का मूल्य क्या है? अब देखिए जुलाहा उसके उत्तर में क्या कह रहा है, हम उच्चारण करेंगे तंतुवाय विंशति जमा अधिकम, आगे शतम। विंशति और अधिकम में ई को यह होने से यण संधि हो गई। यण संधि का नियम क्या है? ई ई से परे असमान स्वर यह होगा, उ उ से परे असमान स्वर वह होगा, री री से परे असमान स्वर यह होगा। यही यण संधि का नियम है। विंशति दमा अधिकम शतम। तो उसने जुलाहे ने अपनी बात कही सौ से बीस अधिक, अर्थात एक सौ बीस इस कपड़े का मूल्य है। श्रेष्ठी, नहीं नहीं, इतना नहीं, इतना नहीं, ये बात श्रेष्ठ ने कही। किंचित अधिकम एतत्, हम पहले भी बता चुके हैं, किम जमा चित किंचित, किम जमा चित किंचित, याद रखेंगे। अधिकम एतत्, ये संयोग कहते हैं, कुछ यह ज्यादा है, एतत् माने यह, किंचित माने कुछ, अधिकम माने ज्यादा, नहीं नहीं, यह कुछ मूल्य ज्यादा है। शतम मूल्यम गृह्णीष्व, उच्चारण किया गया हमारे द्वारा, शतम मूल्यम गृह्णीष्व, शतम माने सौ रुपए, मूल्यम माने मोल, गृह्णीष्व माने ले लो। कपड़े की बात हो रही थी, तो सेठ कह रहे हैं जुलाहे से, इसके सौ रुपये ले लो। और जुलाहे ने कहा था, पुत्रो, एक सौ बीस रुपये इसका मूल्य है। आइए हम ये कोष्ठक की बात को देखते हैं। ये कोष्ठक की बात मंच पर कही जा रही है, उसके दृश्य को बताया जा रहा है कि क्या घटना हो रही है। ततः प्रविशति सानुचरो वैदेशिको हो गौरांग। दूसरे दृश्य की बात हो रही है ये। नाटक को आप समझिए, नाटक की दृष्टि से देखिए इसको आप। आप मानिए कि एक दूसरी तस्वीर आ गई है नाटक पर। ततः माने उसके बाद एक तरफ खड़े हुए हैं जुलाहा, एक तरफ खड़ा हुआ है सेठ। तभी मंच पर कोई अन्य व्यक्ति आता है, उसका परिचय दिया जा रहा है। ततः उसके बाद प्रविशति प्रवेश करता है स अनुचर है। अनुचर होता है पीछे चलने वाला, पीछे चलने वाले को कहते हैं दास या नौकर, उसका सहायक। स साथ, अनुचर के साथ। वैदेशिक है। यहां समझने की बात है, जहां कहीं भी एक प्रत्यय लगेगा वहां पर जो ह्रस्व आकार है उसका तो आ बन जाएगा। यदि ई ई ए आई आरंभ में कहीं लगे हैं तो उनको आई बन जाएगी, एक प्रत्यय लगेगा। जैसे मैं आपको बता देना चाहता हूं कि विज्ञान का वैज्ञानिक, और विदेश से एक लग गया वैदेशिक, और इतिहास से एक लग गया ऐतिहासिक। इस प्रकार से एक प्रत्यय के प्रयोग होते हैं, आप समझ गए होंगे। गौरांग है, गोरे गोरे हैं अंग जिसके, अंग्रेजों को अंग्रेज क्यों कहा जाता है, उनके अंग गोरे हैं। तो क्या अर्थ हुआ, उसके बाद नौकर के साथ एक विदेशी अंग्रेज मंच पर प्रवेश करता है। क्या होता है, स राज मुद्रा अंकितम प्रमाणपत्रम दर्शयित्वा श्रेष्ठिनौ तंतुवायम च भर्त्सयति। स माने वह, वह कौन, विदेशी अंग्रेज। राजमुद्रांकितम, राजा की मोहर से चिन्हित है प्रमाण पत्र जो उसके कहेंगे। तो एक प्रकार से आप वो प्रमाण पत्र मानिए जिसके माध्यम से जो अंग्रेजी शासक है वस्त्र खरीद सकता है। राज मुद्रा अंकित प्रमाण पत्र हिंदी करने में बड़ी सरलता है। राजा के द्वारा चिन्हित प्रमाण पत्र को दर्शयित्वा, दो बातें हैं यहाँ पर, अगर दृष्ट्वा होगा तो दिखाकर, देखकर, दृश्य जमा कत्वा दृष्ट्वा देखकर, और यह है दर्शयित्वा, दृश्य धातु से णिजंत प्रत्यय हुआ तो कत्वा लगा, धातु दृश्य है लेकिन णिजंत है, तो क्या हुआ, दर्शयित्वा दिखाकर, श्रेष्ठिनौ सेठ को, और तंतुवायम से और जुलाहे को भर्त्सयति डांटता है कि तुम न कपड़ा बेच सकते हो न तुम कपड़ा खरीद सकते हो, दोनों को डांट रहा है। भर्त्सयति बहुत नई क्रिया है, कभी कभी आती है, आप इसे ध्यान रखेंगे। लट लकार के प्रथम पुरुष का एक वचन है, भर्त्सयति डांटता है। मैं फिर पूर्ण वाक्य के अर्थ को बता रहा हूं। वह विदेश का रहने वाला अंग्रेज राजा से चिन्हित प्रमाण पत्र को दिखाकर सेठ और जुलाहे को डांटता है। वैदेशिक, ये छोटा शब्द दिया है, संक्षेप कर दिया, इस प्रकार का गोल दायरा लग जाता है तो उसे संक्षेप का चिन्ह कहते हैं। वही का अर्थ है वैदेशिक। गौरांग है, गौरांग का अर्थ लेंगे अंग्रेज, विदेशी अंग्रेज, संबोधन करता है। तंतु आया, अरे जुलाहे बस देखो, राजमुद्रांकितम प्रमाण पत्रम, मेरे पास राजा के द्वारा चिन्हित यह प्रमाण पत्र है जिससे मैं ये कपड़ा खरीद सकता हूं। न तुम विक्रेतुम प्रभु। बहुत ही अच्छे डॉक्टर मथुरादास जी ने, पंडित जी ने बहुत नवीन शब्द का प्रयोग किया है पुत्रों। और कभी-कभी ऐसे शब्द का प्रयोग होता है, प्रभु माने वैसे भगवान होता है, लेकिन प्रभु का अर्थ समर्थ भी होता है। तो यहाँ उन्होंने समर्थ अर्थ में इस शब्द का प्रयोग किया है, तो इसको आप याद रखोगे, बहुत कठिन शब्द है। सभी लोग प्रभु माने भगवान कहेंगे, लेकिन यहाँ प्रभु माने भगवान नहीं है, प्रभु माने समर्थ। न जुलाहे को डांटते हुए कह रहा है, न नहीं, त्वम तू विक्रेतुम बेचने में प्रभु समर्थ है, तू कपड़ा बेचने में समर्थ नहीं है, तुम कपड़ा नहीं बेच सकते हो। आप समझ पाए? वैदेशिक अंग्रेज ने कहा, अरे जुलाहे देखो, मेरे पास ये राजा द्वारा अंकित प्रमाण पत्र है, तुम कपड़ा नहीं बेच सकते हो। ये प्रभु अर्थ समर्थ है। आप इसको अधोरेखांकित करके रखेंगे, अपनी कॉपी में नोट करेंगे। आइए हम अपने पाठ की अगली कड़ी में बढ़ते हैं और आगे समझ पाएंगे किस प्रकार से आप अगला पाठ देखेंगे। तंतु आया तर्हि किम अहम एनम पटम कुर्याम। समझ पाए उच्चारण आप? जुलाहा बोला, तर्हि तो किम माने क्या, अहम माने मैं, एनम पटम इस कपड़े का, कुर्याम करूं। क्री धातु को विधि लिंग लकार के उत्तम पुरुष में पढ़ोगे आप तो ये मैं की क्रिया है, मैं भी इसके अंदर ही है। तो क्या कहा उसने, तो मैं इस कपड़े का क्या करूं, जब बेच नहीं सकता हूं तो क्या करूं। वैदेशिक गौरांग है, विदेश के अंग्रेज क्या बोलते हैं, इमं पटम मह्यम देहि, इमं इस पटम कपड़े को मह्यम मुझे देहि दे दो। जहां पुत्रो प्रिय विद्यार्थियों दा धातु का प्रयोग होगा, जिसको दिया जाएगा उसमें चतुर्थी होगी, क्रुध में भी चतुर्थी, रुच में भी चतुर्थी, इस प्रकार से आप चतुर्थी का प्रयोग समझ पाए। दा में भी चतुर्थी। तो मह्यम क्या है, अस्मद शब्द का चतुर्थी विभक्ति का एक वचन, यह कपड़ा मुझे दे दो। अहम एनम पटम विक्रीष्य, मैं अहम माने मैं, एनम माने इस, पटम माने कपड़े को, विक्रीष्य बेच लूंगा, मैं इस कपड़े को बेच लूंगा। गृहीस्व, देखिए गृह धातु के लोट लकार के मध्यम पुरुष से एक वचन में जाएंगे तो तू इसका करता है, गृह्णीष्व तू ले ले, इमः ये पंचाशत, पंचाशत आप जानते हैं पचास, और मुद्रा रुपए, पहले मोहरें होती थी सोने चांदी की तो उसको मुद्रा कहते थे, आजकल हम जिन्हें रुपए बोलते हैं। तो क्या कहा वैदेशिक गौरांग ने, यह कपड़ा मुझे दे दो, मैं इसे बेच लूंगा, लो ये पचास मुद्राएं, इति पंचाशत मुद्रा ददाति। इस तरह से जबरदस्ती, जबरदस्ती मैंने कहा है, यहाँ नहीं है, लेकिन पंचाशत मुद्राम ददाति, पचास मोहरे दे देता है। तंतुवाय साश्चर्यम इव पश्यन, स आश्चर्यम चकित होकर के पश्यन देखते हुए, ये भी आप जान ले, जहां कहीं भी धातु के अंत में न हलंत हो, तय हलंत हो या मात्रा अंति की बड़ी हो तो वहां क्षत्रिय प्रत्यय होता है। जैसे पश्यन पुल्लिंग क्षत्रिय, पश्यत नपुंसकलिंग क्षत्रिय, पश्यन्ति स्त्रीलिंग क्षत्रिय। आइए कोई बात नहीं, आप समझ गए हैं क्षत्रिय प्रत्यय के प्रयोग को। साश्चर्य में पश्यन, आश्चर्य के साथ देखते हुए जुलाहा, किम इदम विधीयते, ये क्या कर रहे हैं, किम क्या, इदम यह विधीयते कर रहे हैं, क्योंकि उसने कपड़ा अधिक मूल्य का था और रुपए जबरदस्ती पचास दे दिए, तो जुलाहा उस बात को कहेगा ही, यह क्या कर रहे हो, किम इदम विधीयते। कथम एतेन मम कुटुंबस्य भरण पोषणे भविष्यतः। कथम माने कैसे, एतेन माने इन रुपयों के द्वारा, मम माने मेरे, कुटुंबस्य परिवार का, भरण पोषण पालन पोषण भविष्यतः होगा। इन रुपयों से कैसे मेरे परिवार का पालन पोषण होगा। यहाँ पर होना चाहिए था भविष्यति, भविष्यति अशुद्ध छप गया। कथम एनेन मम कुटुंबस्य भरण पोषणम भविष्यति, ऐसा होना चाहिए था। चलिए, कभी-कभी अशुद्ध भी छप जाता है। षड्भिर्मासै कथमपि रात्रिं दिवम, रात्रिं च दिवम च, रात्रिं च दिवम च, रात्रिं दिवम, ये द्वंद्व समास हो गया। च का व्यवहार जहां होता है और दो वस्तुओं का जो समूह होता है उसे, जैसे सुख दुख सुख दुखे, माता च पिता च माता पितरौ, रात्रिम च दिवम च रात्रिं दिवम, रात दिन, परिश्रम में परिउपसर्ग है, श्रम धातु है, प्रत्यय परिश्रम में मेहनत करके, निष्पादितो अयम पटः, अयम पटः यह कपड़ा, और निष्पादित है बनाया गया है या पूरा किया गया है। क्या कहा जुलाहे ने, छह महीने के द्वारा रात दिन मेहनत करके यह कपड़ा मैंने बनाया है। वैदेशिक गौरांग है, विदेश के अंग्रेज, फिर उसके संबंध में क्या जवाब देते हैं, इमा मुद्रा गृह्णीष्व, ये मुद्राएँ, ये मोहरें गृहीस्व ले लो। ना हम न जमा अहम दीर्घ संधि होगी। बहुत ही सुंदर शब्द है और आपको अधोरेखांकित कर लेना चाहिए, अपनी पंजिका में लिख लेना चाहिए। ये पूछा जा सकता है परीक्षा में, न जमा अहम ना हम, जैसे विद्या जमालय विद्यालय, विद्या जमार्थी विद्यार्थी। मैं नहीं किमपि कुछ जाना मैं जानता हूँ। वैदेशिक अंग्रेज़ ने कहा, ये मुद्राएँ ले लो, मैं कुछ नहीं जानता हूँ। मौनम आस्व और चुप हो जाओ। ये कोमा लगा हुआ है। दूसरी बात कही, मौनम आस्व, मौनम माने चुप, आस्व धारण कर लो, चुप हो जाओ, गच्छ और जाओ। डांट डपट की। आगे देखिए, अपरम जमाच पटम निर्माय मत समीपम एव आनय। युष्मत कुटुंब रक्षायै न प्रतिज्ञा कृता मया कथम रक्षा भवेद एतत् त्वम जानी व्रज जमा अधुना, जैसे मैंने अभी बताया था, न जमा अहम, उसी प्रकार है व्रज जमा अधुना दीर्घ संधि होगी। प्रिय छात्रों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ए आ से परे ए आ हो, ई ई से परे ई ई हो, उ ऊ से परे उ ऊ हो, री री से परे री री हो, ये समान स्वर हैं। समान स्वर यदि सम्मुख एक दूसरे के हों तो दीर्घ स्वर हो जाता है, उसी को दीर्घ संधि कहते हैं। इसके नियम को समझ लो। आइए हम इसके शाब्दिक अर्थ को जानते हैं, जहाँ से हमने छोड़ा था अपरम च और पटम कपड़ा निर्माय बनाकर मत समीपम मेरे पास एव ही आने ले आओ, आज्ञा दी उसने, और कपड़ा बनाकर मेरे पास ले आओ। युष्मुत कुटुंब रक्षायै, युष्मत तुम्हारे कुटुंब परिवार की रक्षा ही भरण पोषण की बात हो रही है। न प्रतिज्ञा कृता मया, मेरे द्वारा प्रतिज्ञा नहीं की गई। ये आपका कर्मवाचक का वाक्य है। मया तृतीया और प्रतिज्ञा कृता कर्ता और क्रिया हो गई यहाँ पर। तो मया न प्रतिज्ञा कृता, मैंने तुम्हारे परिवार के पालन पोषण की कोई प्रतिज्ञा नहीं की। कथम रक्षा भवेदे तत्, कैसे रक्षा होगी? तुम जानी, तू जान, तू समझ। व्रज अधुना, व्रज का अर्थ है बहुत नई धातु का प्रयोग किया गया, जैसे ऊपर गच्छ का प्रयोग किया था, गच्छ का पर्यायवाची व्रज हो गया। जाओ अधुना, अब अधुना है, न है, च है, अपरम है, इस प्रकार के जो हैं उनको हम अव्यय कहते हैं। अव्यय की परिभाषा क्या है प्रिय छात्रों? जो लिंग, विभक्ति, वचन के कारण अपने रूप को नहीं त्यागते, अपने रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें अव्यय कहते हैं। समझ पाए? लिंग, विभक्ति, वचन के कारण जिनके अंदर कोई परिवर्तन नहीं होता उनको कहते हैं अव्यय। जैसे यहाँ आया न, च, एव आदि आदि, फिर जैसे आएँगे मैं बताता रहूँगा आपको, अव्यय आ गए हैं। आइए अब फिर क्या तस्वीर प्रस्तुत होती है आपके पाठ में, ये तस्वीर दिखाई हुई है, ये पिक्चर आप देख रहे हैं कि एक अंग्रेज है और एक जुलाहा है।
उससे किस प्रकार का व्यवहार अंग्रेज अपना प्रमाण पत्र दिखा करके कर रहा है, ये अपने मंच की बात है। स मुद्रा न गृह्णाति, वह मोहर नहीं लेता है। मुद्रा माने मोहर अर्थात पैसा। जुलाहा जो है उसने पचास रुपए दिए, सौ रुपए कपड़े के, एक सौ बीस रुपए के कपड़े का मूल्य था और पचास रुपए दिए तो स मुद्रा न गृह्णाति। अथ अपरह तंतुवाय है, यहाँ दो शब्द हैं, जैसे हमने दीर्घ संधि अभी बताई थी न जमा अहम, उसी प्रकार है अथ जमा अपरह। अथ माने इसके बाद, अपरह माने दूसरा, क्योंकि दो जुलाहे थे तो दूसरा जुलाहा तंतुवाय है। जुलाहा पट विक्रयार्थम, कपड़ा बेचने के लिए, प्रविश्य प्रवेश करके, पट क्रयार्थम कपड़े को खरीदने के लिए, श्रेष्ठिनम सेठ की ओर, लक्षयति लखाता है या देखता है। तंतुवाय जुलाहा बोला, श्रेष्ठिन हे सेठ, गृहाण पटम ये कपड़ा ले लो। श्रेष्ठी भ्रू संज्ञा, भ्रू होती है जो हमारी आंख है उसके ऊपर जो काले काले बाल हैं इसको भौं बोलते हैं। तो भौं को हिलाकर, भौं के इशारे से, संज्ञा माने नाम, और यहाँ अर्थ है संज्ञा का अर्थ है संकेत। जैसे लता का तृतीया का बन गया लतया, संज्ञा का बन गया संज्ञा, मतलब आंख के इशारे से। अयम क्रेष्यति, यह खरीदेगा। वो यह कौन खड़ा हुआ है? उसके पास में ही अंग्रेज शासक खड़ा हुआ है, जिसके पास ये प्रमाण पत्र है, जो कपड़ा खरीद सकता है। ना हम क्रेतुम शक्नोमि, सेठ बोल रहा है, पहले भी आ चुका है, न एम न और क्रेतुम तुमुन, मैं खरीदने में समर्थ नहीं हूँ। शक धातु का अर्थ समर्थ, मैं नहीं खरीद सकता हूँ। तंतुवाय जुलाह ने कहा कस्मात, किस लिए? श्रेष्ठी अस्य समीपे राज्ञः प्रमाण पत्रम अयमेव क्रेष्यति। अस्य माने इसके पास, मतलब जो उनके नज़दीक अंग्रेज खड़ा है उसके संबंध में कह रहा है, राज्ञ है राजा का द्वारा, राजा के द्वारा दिया गया प्रमाण पत्रम, प्रमाण पत्र, अयमेव यही क्रेष्यति खरीदेगा। न जमा अपर, जैसे ना हम था उसी प्रकार न जमा अपर है, दूसरा नहीं। आप सुन लीजिए इसका सही अर्थ, इसके पास राजा का प्रमाण पत्र है, यही खरीदेगा, दूसरा नहीं। ऐसा सेठ ने जुलाहे को बताया। वैदेशिक गौरांग है, विदेश के रहने वाले अंग्रेज, इतः आगच्छ। जब वो सेठ के पास जुलाहा खड़ा है तो अंग्रेज बोलता है इधर आ, इतना माने इधर, डांट लगाई, आगच्छ आ, इधर आ। और फिर क्या तस्वीर प्रस्तुत होती है वो देखिए, ये जो ब्रैकेट जो चीज़ है वो तस्वीर प्रस्तुत होती है, कोई कुछ कहता नहीं है, चित्र के माध्यम से जाना जाता है। तंतुवायम आह्वयति, जुलाहे को बुलाता है और प्रमाण पत्रम दर्शयति, और प्रमाण पत्र दिखा देता है जो उसके पास राजा द्वारा दिया गया है। पटम गृह्णाति, और कपड़ा ले लेता है।
और क्या कहता है? गृहाण इमः चत्वारिंशत मुद्रा। गृहाण माने ले ले। गृहणीस्व जो था वो आत्मनेपदी था, गृहाण जो है वो परस्मैपदी है। है दोनों ही लोट लकार के मध्यम पुरुष के एक वचन। गृहाण का पर्यायवाची गृहणीस्व और गृहणीस्व का पर्यायवाची गृहाण, अर्थात उनमें केवल पद का भेद है, वो परस्मैपदी, गृहाण परस्मैपदी और गृहणीस्व आत्मनेपदी। गृहाण जमा इमः जमा चत्वारिंशत जमा मुद्रा। यहाँ देखिए, यहाँ लगी पहले गुण संधि, गृहाण जमा इमा और इमा जमा चत्वारिंशत, यहाँ लगी विसर्ग संधि, और फिर चत्वारिंशत जमा मुद्रा, यहाँ लगी व्यंजन संधि। गुण संधि, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि, तीन संधियों का यहाँ प्रयोग हुआ। गृहाण ले लो, इमा ये चत्वारिंशत चालीस मुद्रा मोहरे इति मुद्रा ददाती, और इतना कह करके उसके हाथ में वो मोहरे दे देता है। तंतुवाय का क्या प्रतिक्रिया होती है देखिए, तंतुवाय जुलाहा महाराज स्वामी, स्वामी के अर्थ में महाराज आया है। किम इदम विधीयते, यह आप क्या कर रहे हैं? आपका प्रयोग जब होता है तो प्रथम पुरुष की क्रिया होती है, और तू का प्रयोग होता है तो मध्यम पुरुष की क्रिया होती है। तो यहाँ पर आपका प्रयोग क्या, किम इदम विधीयते, अरे आप ये क्या कर रहे हैं? किम अयम एव न्याय है, क्या, किम माने क्या, अयम माने यह, एव माने ही, न्याय माने इंसाफ, क्या यही इंसाफ है? वैदेशिक गौरांग है, विदेश के अंग्रेज बोलते हैं गच्छ गच्छ जा जा। देखिए नाटक की भाषा है, नाटक की भाषा में हमें पढ़ाना पड़ेगा, तो वो इस प्रकार से उसने डांटा, गच्छ गच्छ जा जा, ना हम नहीं मैं, न्यायम न्याय को, अन्यायम और अन्याय को। तो दो बातें हैं, न्याय अच्छाई, अन्याय बुराई। अच्छाई बुराई को वह न जाना मैं नहीं जानता हूँ। क्या अच्छाई होती है, क्या बुराई होती है, क्या पाप होता है, क्या पुण्य होता है, क्या न्याय होता है, क्या अन्याय होता है, मुझे इस बात का ज्ञान नहीं है, मैं नहीं समझता हूँ, क्योंकि वो अकड़ में है, उसके पास राजा का प्रमाण पत्र है, इसलिए वो ऐसा रूखा और अभद्र व्यवहार जुलाहे के साथ कर रहा है। यन्मया निश्चीयते दीयते च तदेव मूल्यम, यत जो मया मेरे द्वारा निश्चित निश्चित कर दिया गया और दीयते दे दिया गया है, तदेव मूल्यम, बस वही मोल है। उसने चालीस रुपए दे दिए, सौ रुपए के कपड़े के चालीस रुपए दे दिए। उसके लिए जुलाहा नाराज हुआ और कहा आप ये क्या कर रहे हो? और उसने बता दिया न्याय अन्याय को मैं नहीं जानता हूँ और मेरे द्वारा जो निश्चित कर दिया गया वही मूल्य है। आइए पूरे वाक्य को पढ़ते हैं। जुलाहे ने कहा महाराज यह आप क्या कर रहे हैं, क्या यही न्याय है? और अंग्रेज ने कहा जा जा, मैं न्याय और अन्याय को नहीं जानता, मेरे द्वारा जो मूल्य निश्चित कर दिया गया और दे दिया गया वही मूल्य है। उभौ तद्दत्तम मूल्यम गृहीत है। दो जुलाहे थे इसीलिए उभौ का प्रयोग किया। तद्दत्तम उस अंग्रेज द्वारा दिए गए, दा धातु से जब भी कृत प्रत्यय होगा तो दत्तम बनेगा। ये नपुंसकलिंग में है क्योंकि मूल्यम शब्द है। गृहीत है, ले लेते हैं।
दोनों ही उस द्वारा दिए गए चालीस रुपए के मूल्य को स्वीकार कर लेते हैं। उभौ तंतुवायौ, और दोनों जुलाहे आपस में क्या बातें करते हैं, क्या सोचते हैं उसके बारे में कहा। न अतः, जैसे ना हम था उसी प्रकार न अतः। दीर्घ संधि बहुत आ रही है और आपको मैंने नियम समझाए दिया गया है। न अतः, इससे आगे, न अतः परम, इससे आगे, अतः परम इससे आगे, पटम निर्मास्यामः, कपड़ा बनाएँगे। दोनों आपस में बात करते हैं, इससे आगे हम कपड़ा नहीं बनाएँगे। इति जमा उक्त्वा, इतना कह करके गच्छतः चल देते हैं। वैदेशिक गौरांग की क्या प्रतिक्रिया होती है? अनुचरम उद्देश्य, पहले भी शब्द आ चुका है। अनुचर होता है नौकर, दास, साथ साथ चलने वाला, पीछे पीछे चलने वाला, उसकी ओर देख करके अंग्रेज क्या कहता है, पश्य देखो, एताभ्याम वभि मुद्रा गृहीष्ये, इनके द्वारा मतलब दो से कपड़ा लिया तो इसीलिए दोनों के कपड़ों के संबंध में द्विवचन का प्रयोग हुआ। एताभ्याम, इन दोनों कपड़ों से, वह भी बहुत सारी, ये द्वितीय विभक्ति का बहुवचन है। और मुद्रा मोहरें, गृहीष्ये ग्रहण करूँगा मतलब कमा लूँगा मैं, उसने ऐसा अपने नौकर को कहा। अनिर्वचनीयम, बहुत ही अच्छे शब्द का प्रयोग किया गया है, जिसके बारे में कुछ कहा न जा सके, जिसका वर्णन न किया जा सके, ऐसी बात को कहते हैं अनिर्वचनीयम। और प्रत्यय क्या है? अनियर प्रत्यय है। और समास लगाएँ तो क्या है? न निर्वचनीयम अनिर्वचनीयम, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। फिर सुन लो, सुनने लायक बात है। निरुपसर्ग है, ब्रू धातु को वच हो गया, अनिर प्रत्यय हो गया और नए समास का प्रयोग हो गया। इस प्रकार से अनिर्वचनीयम बना, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। एतयोः पटयोः सौंदर्यम, इन दोनों के कपड़ों के सौंदर्य का वर्णन मैं नहीं कर सकता। अति सूक्ष्म तरो अयम पटः, अपने नौकर से बातचीत करते हुए कह रहा है, अति बहुत ज्यादा सूक्ष्म तरह बारीक महीन अयम पट है, यह कपड़ा है। उसकी विशेषताओं को बता रहा अपने नौकर को। पश्य देखो, एतस्य इसके मतलब कपड़े के, पंच सही पटलई, पाँच और सही का अर्थ है छह, दोनों का समास हो रहा है, पंच स सट छ पंच सही। जब किसी चीज के द्वारा कोई चीज खरीदी जाती है तो वहाँ तृतीया विभक्ति होती है, अधिक के खरीदी जाएगी तो बहुवचन हो जाएगा, एक के द्वारा खरीदी जाएगी तो एक वचन हो जाएगा। तो पाँच छह पटल ही परतों से, परिवेष्टितम लपेटे गए, अपि है इसमें, परिवेष्टितम जमा अपि, भी अपटम एव, वही जैसे अनिर्वचनीयम था उसी प्रकार अपटम में आ गया। पट कपड़ा, अपटम बिना कपड़े के, एव ही प्रतीयते दिखाई देते हैं। अंगम शरीर, अंगम का अर्थ है शरीर। प्रिय छात्रों देखो ये बहुत ही गद्यांश महत्वपूर्ण है और आपकी परीक्षा में यह गद्यांश पूछा जा सकता है। आप भली प्रकार इसके अर्थ को समझ लो। इन कपड़ों से, दो से कपड़े ग्रहण किए, इन दोनों से लिए गए कपड़ों द्वारा मैं बहुत अधिक पैसा कमाऊंगा। और फिर क्या कह रहा है, इन कपड़ों की सुंदरता का वर्णन नहीं किया जा सकता, ये बहुत बारीक कपड़े हैं। देखो पांच छह परत शरीर पर लपेट लेने के बाद भी हमारा शरीर ऐसा दिखाई देता है जैसे कपड़े नहीं पहने। बहुत ध्यान से पढ़ना आपने और ये परीक्षा में जरूर आएगा। आह कथम एतत् समक्षम अस्मद देशीयानाम पटानाम विक्रयो भविष्यति। और अफसोस प्रकट करता है, ओह अफसोस के साथ, कथम कैसे, एतत् समक्षम इनके सामने, मतलब इन भारतीय कपड़ों के सामने, अस्मद देशीयानाम हमारे देश के बने पटानाम कपड़ों का विक्रय बेचना भविष्यति हो सकेगा। वो अफसोस प्रकट करता है अंग्रेज, ये तो इतने अच्छे कपड़े हैं, हमारे देश में बने कपड़े इन साम-, कपड़ों के सामने कैसे बिक सके। हतम अस्मद देशीयम वाणिज्यम, मारा जाएगा हमारे देश का कपड़ों का व्यापार। हतम मारा जाएगा, मारा जाएगा मतलब नष्ट हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अस्मद देशीयम हमारे देश का वाणिज्यम व्यापार। तो उसे बड़ी चिंता लगी। और इससे आगे की बात हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे, क्योंकि हमारा कालांश पूरा हो गया है। और यहाँ तक के पढ़े हुए को आपको मैंने संधियाँ बताई, कुछ समास बताए, कुछ प्रत्यय बताए, उनका अभ्यास करोगे और भली प्रकार से आप इस पाठ का अर्थ अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखोगे। देखिए, जब तक हम पढ़े हुए को पुनरावृत्ति नहीं करते तब तक वह हमें समझ नहीं आ पाता और उस पर अच्छी प्रकार से हमारी पकड़ नहीं हो पाती। प्रिय छात्रों, आज की कक्षा यहीं और फिर अगली कक्षा में आप हम सब मिलेंगे।